Hello and welcome to my kitchen. I hope you all are doing good. जी हाँ, ये मस्त सी चीज़ है छोटी सी भूख को मिटाने के लिए papad corn chaat, मज़ेदार सी चाट चलिए बना लेते हैं। क्विक सी रेसिपी है, मैंने लिए हैं। देखिए ऐड करूँगी मैं टमाटर काटा हुआ है, हरी मिर्च है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, शिमला मिर्च है और है खीरा और प्याज काटी हुई, आप कोई सी भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। मैंने साथ ही थोड़ा सा कॉर्न गर्म पानी में से स्वीट कॉर्न निकाल के रखा हुआ है, मैं वो डाल दूंगी। स्वीट कॉर्न बहुत थोड़े से हैं। और साथ में मैंने जो होती है हमारी सेल यानी कि भुजिया टाइप कोई भी चीज़ आप ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ऐड करा है थोड़ा सा भुजिया, जिसमें मेरे पास पीनट्स भी हैं, अदरवाइज़ चना दाल भी है, और नमक डाला थोड़ा सा और डाली मिर्च। ये क्विक सा स्नैक है, मज़ा आ जाता है खा के। ये नमक थोड़ा मुझे कम लग रहा था और मैं डालूंगी चाट मसाला। तो आप हरी मिर्च अवॉइड कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं। तो अब मैं एक लेमन स्क्वीज़, हाफ ही लेमन स्क्वीज़ करूँगी इसमें, क्योंकि हमने टमाटर भी डाला है। तो बस कुछ नहीं करना है, हिलाया इसको। और अब मज़ेदार सा ट्विस्ट है जो जो इंटरेस्टिंग सा काम हम करने वाले हैं, क्योंकि ये papad cone chaat है तो मैंने लिए हैं पापड़। ये मेरे पास पैकेट वाले ही जो पापड़ आते हैं वही लिए हैं। अब मैं इसको सीज़र से लूँगी काट। तो ये देखिए ये कई तरीके से हो सकते हैं रोल। एक तो आप इस तरह से भी कर सकते हो, मेरे पास थोड़े गिलास बड़े हैं तो ये थोड़ा छोटा रह जाएगा। ये देखिए ये छोटा सा बनाने के लिए कोन। अब मैं इसको फ्राई, जो पैन होता है नॉन स्टिक पैन है, उसके ऊपर आप तवे के ऊपर भी कर सकते हो। तो ये देखिए दबा लूँगी एक कपड़े की हेल्प से। मैंने प्रेस, जेंटली प्रेस करना है, बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं दबाना है। तो बस एक क्विक सा इसको हम करेंगे, दबाएंगे, और जब ये पक जाएगा तो बस इसको ये देखिए उलट पलट करा। तो इस तरह से एक तो हो गया ये वे। और इसको फटाफट से उतार के कपड़े पे रख के मैं करूँगी रोल कोन की शेप में। ये देखिए ये मैंने लिया, अभी थोड़ा सा मुझे लग रहा था कच्चा, तो अभी हम इसको निकालेंगे। तो बाय that time अगर आपने मेरे चैनल को नहीं करा है सब्सक्राइब तो please please subscribe my channel. और अगर आपको मेरी वीडियोस लगती हैं अच्छी तो उन्हें शेयर करना ना भूलें। तो ये देखिए मैंने लिया पेपर, नैपकिन ले लिया है, साथ में टिश्यू ले लिया है। बस फटाफट इसको फोल्ड कर देंगे तो ये उसी शेप में रह जाता है। थोड़ी देर होल्ड करिए इसको। तो ये देखिए कोन बन गया और ग्लास मेरा है बड़ा। तो मैं आपको एक और तरीका बता रही हूँ, ये बड़े पापड़ को बीच में से काटा बस, और इसको ऐसे ही हमने जेंटली करा प्रेस और इसको पका लिया। जेंटली से प्रेस करते जाएंगे, दबाते जाएंगे और ये देखिए बस पकने को है तैयार। और उसी तरह से कोन की शेप बना देंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास इससे थोड़े छोटे ग्लास, पतले वाले ग्लास हैं तो छोटा वाला बनाइए, हाफ से बनाइए। अब इसको फटाफट से करा, गरम बहुत होता है, ध्यान से करिए, पकड़ के रखना पड़ेगा थोड़ी देर इसको। और जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा बस इसे करिए फिट ग्लास में। तो ये लीजिए papad cone तैयार है। अब नेक्स्ट प्रोसीजर है, ये मैंने इतने सारे कोन तैयार कर लिए हैं, वो छुटकू वाला भी मैंने रख लिया है। ये देखिए बस इसमें डाला ये सामान। आप धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं, आप कोई सी भी चीज़ ऐड कर सकते हैं जो आपको चाट में लगती है टेस्टी। तो ये लीजिए इसमें डाला और मस्त आप इसको एज अ साइड डिश भी खा सकते हैं खाने के साथ, या फिर इसको आप एज अ स्नैक भी ले सकते हैं। ये बहुत अच्छी लगती हैं। ये देखिए अगर आप चपाती दाल के साथ भी ये पापड़ लेते हैं बहुत मज़ा आता है। तो ये लीजिए छोटू से में भी डाल दिया मैंने, तो तैयार है हमारी papad cone chaat. ज़रूर बना के देखिए और अगर आपको मेरी वीडियो लगे अच्छी तो भाई लाइक तो बनता है और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, तो उससे आपको मेरी सारी इंटीमेशंस मिलती रहेंगी कि मैंने वीडियो कब अपलोड करी। Thank you so much for watching.